बस्ते कैसे है आप सब लोग सामने वाला आपको इतनी जल्दी याद करेगा ना इतनी जल्दी याद करेगा इतनी ज्यादा जल्दी याद करेगा कि आप होजेंगे हैरान अब यह कैसे होगा अरे सामने वाले ने तो हमें छे महीने से याद नी किया साल भर से याद नी किया तो साल हो गए आपको नहीं पता हमारा रिष्टा टूटे हुए यह सारी बातों को आपको साइड अटाना है पहले तो अगर आपको सच मुछ में यह करना है तो कि सामने वाला पको बहुत जल्दी याद करें छे महिने से उसने याद निया अब क्या याद करेंगा एक साल से याद निया अब क्या होगा दो साल से याद निया अब क्या होगा उसके मन में तो मेरे लिए बहुत अदा नेगिटिविटी भरी हुए अब क्या होगा यह सारी चीजों से नहीं हो पाएगा तब नहीं होगा आपको क्या करना है यह सारे के सारे खचरे को उठाना है और ठे मतलब आप दोनों का एक डूसरे को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है मैं याद के ओपर बहुत जादा वीडियों करती हुछ आपके बहुत सारा काम किया गया है वीडियों कारते हुछ और मुझे मज़ा भी आता है क्या करने के लिए मुझे इसके results भी मिले हैं और बहुत सारे लोगों को भी मिले हैं तो किल मिलाकर कि ना बहुत सारी चीजों के जो results होते ना उससे मुझे कुछ समझ में आता है कि हाँ यार यार ये किया जा सकता है और ताभ आपको मिल जाता है एक बहुत बढ़िया वाला solution negativity हटा के आप positivity में आए, present में आ जाएए और feel कीजे कि कोई समय की सीमा नहीं है, अभी हो रहा है, इसी वक्त हो रहा है जो, उस इंसान के लिए आपको grateful होना है, उन क्षणों के लिए आपको grateful होना है, जो भी आपने एक दूसरे के साथ में अच्छे बिताए हैं, इसलिए मैंन को आप याद करना शुरू करें और उसके लिए grateful हो जाएं, बिल्कुल ऐसे जैसे वो अभी हो रहा है, ठीक है, तो आपको भी present में उस चीज के लिए grateful होना है, एकदम happy हो जाना है, बिल्कुल अच्छे से अंदर से आपको वो relaxation फील होना चाहिए, आपको लगना चाहिए कि आप अंदरोनी तोर पर बहुत जादा एकदम relax फिल करें हैं, जब तक अंदर बहुत जादा उथल पुतल होगी, आप बहुत जादा negative फिल करें होंगे, आप बहुत जादा भागा दोड़ी जैसे चीजे फिल करें होंगे, ये भी thought चल रहा है, वो भी thought चल रहा है, वो दि समय की सीवा नहीं है समय का कोई बंधन नहीं है उसके लिए कोई कल परसों पुराना परसों नया आने वाला परसों कोई पास्ट कोई फ्यूचर कुछ नहीं है युनिवर्स में जो कुछ भी है वो प्रेजंट है हमारा पीछे जो गया है कल वो भी हमारा कभी प्रेजंट ही थ तो इस चीज को आपको clear करना है कि मुझे present में जीना है, present में feel करना है और बहुत अच्छा फील करना है अजब आप ये कर ले उसके बाद में आप इस चीज से पूरी तरीके से दूर हो जाए आपने जैसे कि किसी को एक message ड्रॉप कर दिया, किसी को एक call कर दिया, किसी से अच्छी बाती कर लिया, किसी से आम मिल कर आगे है उसके बाद में वो शांती वाली जो चीज होती है, वो happiness वाली जो चीज होती है वो आजानी चाहिए आपके अंदर और उसके बाद खोद एकदम चिल हो जाए, रिलाक्स हो जाए, अपने आपको अपने subconscious mind को ये एक message पहुँचा दे कि भईया, हम दोनों के वीच में सब कुछ बढ़िया चल रहा है, सामने वाला मुझे बहुत अच्छे से तरीके से मिस कर रहा है, बिल्कुल वैसे जैसे, मैं भी उसको मिस करी हूँ क्योंकि कहानी हमेशा दोनों तरफ से होती है, जब एक तरफ से होती है, तो फिर तडपन होने वाली एनरजी बाहर निकाली है, ताकि ये एनरजी के जरिये आप बहुत ही जल्दी मैनिपेस्ट कर सकें, तो लौ ओफ अट्राक्शन बस ऐसे ही काम करता है, आप वो हो गए, आप जो हो गए, आपने वो अट्राक्ट करना शुरू कर दिया, तो अगर आप चाहते हैं कि सामने वाला आपको बहुत जल्दी याद करें, तो इस चीज का आपको बहुत ज़्यादा ख्यार रखना है, उसके बाद जो मेन इम्पोर्टन चीज है, उसके बाद जब मान लीजे, ये आपने आज कर लिया, और आने वाले दो-तिन दिन तक आप बहुत ज़्यादा फिर से वैसे ही positive हो सकते हैं, वैसे ही present में सोच सकते हैं, बस अपने आपको उस चीज को ले करके negative नहीं होने देना है, trust me अगर आप इस तरीके से करते रहे और let go भी करते रहे साथ के साथ, यानि कि आज सोचा, दो-चार दिन आपने चीज को छोड़ दिया, enjoy किया, बस ऐसे जैसे ही वो चीज हो चुकी है, और फिर से आपने अगर negative होने से बचने के लिए कर रहे हैं, तो फिर से कर लिया और फिर से आप positive हो गए, इस से आप positive भी बरने रहेंगे, थोड़ी सी आप act as a technique भी कर पाएंगे, और इस तरह से आप बहुत जल्दी positive रहते हुए manifest कर पाएंगे, सामने वाल आपको बहुत जल्दी तगले तरीके से याद भी करना शुरू कर देगा, तो इस तरह से आप सामने वाले को बहुत जल्दी positive वे में अपनी याद दिला सकते हैं, सामने वाल आपको सिर्फ और सिर्फ फिर positive वे में ही याद करेगा, क्योंकि आपकी जो energy नहीं कुल रही थी, आपको जो message जा रहा था, वह हैपी जा रहा था, सामने वाले को thank you बोलने के लिए जा रहा था, उन पलों के लिए thank you बोलने के लिए जा रहा था, तकि वही पल, वही दुनिया, वही चीज़ें, वही खुशी उसके भी mind में आए ये, तब होगा जब आपका खुद का subconscious mind उस वाली बात को लेके program हो चुका होगा, अपना मना रखी खयाल, अपने अपसे कीज़े धेर सारा प्यार, I love you all, टाडा,